Hello and welcome again to my channel SandeepJainClasses। आज हम class 12th English compulsory की सेकंड टेक्स्ट बुक Panorama के थर्ड चैप्टर का first part the guitar player इसकी स्टडी करेंगे। इसका लाइन टू लाइन हिंदी में ट्रांसलेशन समझेंगे और इसके महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को डील करेंगे। सबसे पहले इस कहानी के बारे में, the guitar player ये कहानी सुनीति नाम जोशी की पुस्तक फेमिनिस्ट फेबल्स जो 1981 में प्रकाशित हुई थी उसमें से ली गई है। इस कहानी में लेखिका पितृसत्तात्मक समाज में महिलाओं की स्थिति पर प्रकाश डालती है। वह लिंग भेद के खिलाफ आवाज़ उठाती है और इस बात पर जोर देती है कि महिलाओं की अपनी पहचान होनी चाहिए। The guitar player में जिस लड़की का वर्णन किया गया है वह चाहती है कि उसकी प्रतिभा, उसका कौशल, उसकी कला सब उसे अहमियत दे, उसकी पहचान हो और उसको महत्व दिया जाना चाहिए। तो आइए हम इस कहानी का अध्ययन करते हैं। A girl played on her guitar and it so happened that someone passing by listened and fell in love with her. एक लड़की गिटार बजा रही थी और ऐसा घटित हुआ, ऐसा संयोग ऐसा हुआ कि कोई व्यक्ति जो वहाँ से गुजर रहा था उसने ये संगीत सुना और वो उस लड़की के प्रेम में पड़ गया। वो उस लड़की से प्रेम करने लगा, fell in love with her. Is it my music you love, inquired the girl, or me? उस लड़की ने पूछा कि क्या ये मेरा संगीत है जिससे तुम प्रेम करते हो, और मी या मुझे प्रेम करते हो? क्या ये मेरा संगीत है जिससे तुम मुझे, जिससे तुम प्रेम करते हो या मुझे प्रेम करते हो? द म्यूजिक कंटिन्यूड, संगीत बजता रहा। Water from a fountain rose into the air and fell away. पास में ही एक फव्वारे से पानी हवा में ऊपर उठा और नीचे गिरा। The listener thought hard and finally said, उस श्रोता ने, वो जो व्यक्ति जो पास से गुजर रहा था जिसने इस लड़की का संगीत सुना था, थॉट हार्ड, उसने गहराई से सोचा, एंड फाइनली सेड, और आखिर में कहा, I don't know, उसने कहा मैं नहीं जानता। What is the right answer, सही उत्तर क्या है? उसने लड़की से ही पूछा कि सही उत्तर क्या है। Shan't tell you, replied the girl, उस लड़की ने कहा मैं तुम्हें उत्तर नहीं दूंगी। बट दैट्स नॉट इट, लेकिन यह सही नहीं है, यानी तुमने जो प्रश्न पूछा है या जो उत्तर दिया वो सही नहीं है। And she went on playing, और वह गिटार बजाती रही। Soon another passer by happened to see her and also fell in love. जल्दी ही एक दूसरा राहगीर जो वहाँ से गुजर रहा था, संयोगवश ऐसा हुआ कि वह भी उसके प्रेम में पड़ गया, वो भी उससे प्रेम करने लगा। उसने उसे देखा और वो उसे प्रेम करने लगा। Is it me you love, inquired the girl, or my guitar? क्या ये मैं हूँ जिससे तुम प्रेम करते हो या मेरे गिटार को प्रेम करते हो? उस लड़की ने पूछताछ की। The second passer by stared at the guitar, smiled at the girl and at last ventured to say. उस दूसरे राहगीर ने गिटार को गौर से देखा और स्माइल्ड एट द गर्ल, लड़की की तरफ मुस्कुराया, and at last ventured to say, और आखिर में कहने की हिम्मत की। वेल I don't know, उसने कहा कि मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता है। इट्स अ ब्यूटीफुल इंस्ट्रूमेंट, ये एक बहुत ही सुंदर उपकरण है, संगीत का यंत्र है। What is the right answer, उसने भी वही प्रश्न दोहराया कि सही उत्तर क्या है। But she just said that wasn't it and went on playing, लेकिन उसने वापस वही कहा कि ऐसा नहीं है, यह सही नहीं था, एंड वेंट ऑन प्लेइंग, और उसने गिटार बजाना जारी रखा। The two passers by were greatly perplexed, दोनों ही राहगीर अत्यधिक परेशान थे। परप्लेक्स्ड, परेशान। All night long the guitar music ran through their heads, and when they returned the next day, it was perfectly obvious that they had both prepared their speeches. पूरी रात भर उनके दिमाग में वो गिटार का संगीत बजता रहा और अगले दिन जब वह लौट कर वापस आए तो ये परफेक्टली ऑब्वियस था, ये पूरी तरह से स्पष्ट था that they had both prepared their speeches, कि उन दोनों ने अपने भाषण तैयार कर लिए थे, यानी वो कुछ तैयार करके आए थे, पूर्व निर्धारित उत्तर उनके पास में थे। I would love you, declared the first, even if you could not play a note of music. पहले ने कहा कि मैं तुम्हें प्रेम करूंगा चाहे तुम संगीत का एक स्वर भी न बजा सको, यानी तुम संगीत न भी जानो, संगीत की तुम्हें कोई पहचान न हो, संगीत का कोई ज्ञान न हो, तो भी मैं तुमसे प्रेम करूंगा, यह पहले वाले ने कहा। And I would love you, swore the second, even if you did not own a guitar. और दूसरे ने शपथ पूर्वक कहा कि मैं तुमसे प्रेम करूंगा यद्यपि तुम्हारे पास कोई गिटार न भी हो तो भी, यानी तुम्हारे पास गिटार न होने पर भी मैं तुमसे प्रेम करता रहूंगा, ये दूसरे ने शपथ पूर्वक कहा। दोनों के उत्तर उस लड़की ने सुने।
You don't understand, replied the girl. लड़की ने उत्तर देते हुए कहा कि आप समझ नहीं रहे हैं, आप समझते नहीं हैं। I am a musician, मैं एक संगीतज्ञ हूँ, मैं एक संगीतकार हूँ। Which me do you love if you do not care about my music at all. तो उसने कहा कि तुम मुझको कैसा, कैसे प्यार कर सकते हो, कैसा प्यार करते हो, क्या तुम्हें मेरे संगीत की बिल्कुल भी परवाह नहीं है, है ना। If you do not care about my music at all, अगर तुम्हें मेरे संगीत की परवाह ही नहीं है तो तुम मुझसे किस प्रकार से प्रेम कर सकते हो। Oh they said, did we give you the wrong answer. वो दोनों बोले कि अरे क्या हमने तुम्हें गलत उत्तर दे दिया। यस रिप्लाइड द गर्ल, लड़की ने उत्तर देते हुए कहा हाँ। Well what is the right answer, तो उन्होंने कहा कि अच्छा तो सही उत्तर क्या है। You must love me altogether just as I am, all my gifts, all my possessions, everything I have been and ever shall be from now on. तो उस लड़की ने कहा कि you must love me altogether, तुम लोगों को, तुम्हें मुझसे पूर्णतया, पूर्ण रूप से प्रेम करना चाहिए, जस्ट एज I am, जैसी भी मैं हूँ, ऑल my gifts, मेरी समस्त प्रतिभाओं सहित, या गिफ्ट से मतलब है उनकी प्रतिभाओं से संबंधित, ऑल my possessions, मेरी समस्त संपत्तियों के सहित, एवरीथिंग I have been, और जो कुछ भी मैं रही हूँ, जो कुछ भी, जितना भी मैं रही हूँ, and ever shall be from now on, और अब के, अब के बाद जो कुछ भी मैं होंगी उन सब को मिलाकर तुम्हें पूर्ण रूप से मुझसे प्रेम करना चाहिए। उस लड़की ने ये उत्तर दिया। But that's impossible, they cried out together. वे दोनों एक साथ चिल्लाए, किंतु यह तो असंभव है। वे दोनों ही बोले, चिल्लाते हुए बोले, यह असंभव बात है कि। Yes, agreed the girl and chose a sad little tune to suit the occasion. उस लड़की ने हाँ भरते हुए कहा कि हाँ, उसने सहमत होते हुए कहा, and chose a sad little tune to suit the occasion, और उस अवसर के अनुकूल एक दुख भरी छोटी सी धुन का चयन किया, यानी एक दुख भरी हुई एक धुन को वो बजाने लगी। तो हमने यहाँ पे देखा कि यहाँ लड़की के अनुसार उसे उसकी समस्त प्रतिभाओं और योग्यताओं के साथ पूर्णतया प्रेम करना चाहिए, उस, उसे उनके द्वारा उसके पूर्ण अस्तित्व को स्वीकार करना चाहिए। वह जो कुछ भी थी उसके साथ उसे स्वीकार करना चाहिए था, भविष्य में वो जो कुछ भी होगी उसके साथ उन्हें उसे स्वीकार करना चाहिए था।
और जब दोनों ही राहगीर उसकी प्रतिभा और कला की परवाह नहीं करते हैं तो वह उदास हो जाती है, निराश हो जाती है। वे कहते हैं कि वो उसे प्रेम करेंगे चाहे वह गिटार न भी बजाए, जिसका अर्थ है कि उन्हें उसकी प्रतिभा से कोई लेना देना नहीं है। वे कह रहे थे कि वो चाहे संगीतज्ञ नहीं भी होती, संगीतज्ञ, संगीत का ज्ञान उसे नहीं भी होता तो भी वो उससे प्रेम करते, यानी उन्हें उसकी उसकी पोजीशंस, उसके गिफ्ट से कोई परवाह नहीं थी। और अपनी कला की इस तरह से उपेक्षा देखकर वह दुखी हो जाती है और निराशाजनक अवसर पर एक दुख भरी छोटी धुन बजाती है। तो इससे हमारे समाज का, हमारे पितृसत्तात्मक समाज का रुझान प्रकट होता है, जिसमें किसी महिलाओं की योग्यता को अनदेखा किया जाता है। और यहाँ पे लेखिका सुनीति नाम जोशी इस तथ्य को स्थापित करना चाहती है कि पुरुषों को महिलाओं की प्रतिभा और योग्यताओं के महत्व को समझना चाहिए। महिलाओं की क्षमताओं का भी समान रूप से सम्मान होना चाहिए और उन्हें केवल बाहरी दिखावट के आधार पर नहीं आंका जाना चाहिए।